हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार। अगर मैं आपसे कहूं कि साइबेरिया में एक नर्क का द्वार उपस्थित है तो शायद जानकर आपको कुछ आश्चर्य हो, लेकिन आपका यह आश्चर्य तब और भी अधिक बढ़ जाएगा जब इस बारे में आप जानेंगे कि डियर, इस नर्क के द्वार अर्थात Gateway of Hell का आकार बीते कुछ वर्षों में लगभग तीन गुना हो चुका है। और इतना ही नहीं, अब इसका आकार इतना बड़ा है कि now this area is even visible from the space. अभी अंतरिक्ष से भी देखा जा सकता है, इतना वृहद आकार हो चुका है इस एरिया का। आइए इस खबर पर चर्चा करते हैं और जानने का प्रयास करते हैं कि एग्जैक्टली ये Gateway of Hell है क्या और इसका निर्माण कैसे हुआ, फॉर्मेशन कैसे हुआ। But before I start, make sure कि StudyIQ के premium Pratigya plus batches now they are going to start from basically 10 तारीख इस माह की, 10 सितंबर से इन बैचेस में एडमिशन क्लासेस बेसिकली स्टार्ट हो जाएंगे। एडमिशन अभी ओपन है, लिमिटेड बेसिकली सीट्स हैं। अगर आपने अभी तक एनरोल नहीं किया है तो डियर आप एनरोल कर सकते हैं। साथ ही सेपरेट ज्योग्राफी ऑप्शनल के बैचेस हिंदी माध्यम के लिए उपलब्ध हैं। अगर आप चाहें तो सत्रह नो फ्रॉम सिक्सटींथ आप इन बैचेस में एनरोल कर सकते हैं। क्लासेस 17 तारीख से इस माह में स्टार्ट हो जाएंगी, specially for separate geography optional batches for Hindi medium specific. आइए पहले खबर पर आते हैं और चर्चा करते हैं एग्जैक्टली ये Gateway of Hell है क्या और इसका फॉर्मेशन कैसे हुआ है। Gateway of Hell ये बेसिकली एक क्रेटर है और इस क्रेटर का फॉर्मेशन हुआ है साइबेरिया के एरिया में। बट ये क्रेटर वो नहीं है जिसे अक्सर आप वॉल्केनिक एक्टिविटीज के कारण फॉर्मेटेड एक एरिया के रूप में देखते हैं, निर्मित एक क्षेत्र के रूप में देखते हैं। ये क्रेटर अलग है और ये क्रेटर एक दरार से एक बड़े क्षेत्र में, स्पेसिफिकली अगर मैं कहूं तो लगभग 200 एकड़ के ज्यादा बड़े एरिया में ये स्प्रेड हो चुका है। एंड now even ये अब space से भी दिखाई दे रहा है। इतने बड़े आकार का क्रेटर अगर मैं आपको बताऊं तो याद रखिए कि लगभग 300 फीट इसकी गहराई बताई जा रही है। और बेटागाइका ये क्रेटर इस स्थान पर 1960 से इवन उपस्थित है, लेकिन बीते 30 वर्षों में इसका आकार लगभग 3 गुना बढ़ चुका है। यहां पर बताया गया कि ये जो Gateway of Hell ग्लेशियर है, जैसा मैंने आपको बताया 1960 को यह पहली बार सैटेलाइट से देखा गया था और now due to global warming and climate change इसका आकार 3 गुना तक बढ़ चुका है। अब जरा ध्यान से समझिए एग्जैक्टली ये है क्या। तो यहां एक्सपर्ट्स का यह कहना है कि विश्व का दूसरा सबसे बड़ा और सबसे पुराना इवन जो परमाफ्रॉस्ट एरिया है, परमाफ्रॉस्ट का मतलब है परमानेंट फ्रॉस्ट, अर्थात वो एरिया जो वर्ष भर हिमाच्छादित रहता है, साल भर हिम से, बर्फ से, फ्रॉस्ट से ढका रहता है। यह विश्व का सबसे पुराना और सेकंड इवन सबसे पुराना परमाफ्रॉस्ट का एरिया है। और इस एरिया की जो बर्फ है, जो हिमनद हैं, ये पिघल रहे हैं और ये फॉर्म कर चुके हैं एक डिप्रेशन का। और ये डिप्रेशन जब पहली बार देखा गया तब ये केवल और केवल एक दरार की भांति दिखाई दे रहा था, और आज के समय इस दरार का आकार लगभग लगभग जैसा मैंने आपको बताया खतरे के निशान के ऊपर, अर्थात वार्निंग अलार्म सिस्टम्स में यह बताया गया कि इसका आकार 200 एकड़ से भी ज्यादा हो चुका है। यह समझना होगा कि केवल और केवल किसी हिमनद का पिघल जाना, परमाफ्रॉस्ट एरिया जो दुनिया का सबसे पुराना फ्रॉस्टेड एरिया हो उसका पिघल जाना केवल हमारे सागरों के अंदर सी लेवल को बढ़ाकर कुछ सिटीज को सबमर्ज करने तक लिमिटेड नहीं है। अभी से कुछ समय पहले मैंने डिस्कस करा था even about zombie wild fire. Dear, ये वो वनाग्नि है, ये वो फॉरेस्ट फायर है जो जमीन के अंदर लग रही है इवन साइबेरिया के एरिया में। जस्ट इमेजिन कि वो क्षेत्र जो फ्रॉस्टेड है, बर्फ से जमा हुआ है, उस क्षेत्र में जमीन के अंदर बर्फ के नीचे घास के अंदर आग लग रही है और ये आग हफ्तों या महीनों नहीं सालों तक जलती रहती है इवन बर्फ के अंदर। Yes, I am talking about जब साइबेरिया के कुछ एरियाज में विंटर कम हो जाते हैं, बर्फ पिघलती है, तो उस एरिया में तापमान इतनी रैपिडली ग्रो करता है कि जंगलों में, घास के मैदानों में आग लगने लगती है और ये आग एक बार लग जाने के बाद धीरे धीरे कर कर सुलगती रहती है जमीन के अंदर बर्फ के नीचे, और एक बार विंटर खत्म हो ये दोबारा स्टार्ट हो जाती है। काफी रेयर इवेंट है अर्थ का और ये आपको दिखाई देगा इवन साइबेरिया के एरिया में, और ये इवेंट्स लगातार साइबेरिया के क्षेत्र में बढ़ रहे हैं जिसे ज़ॉम्बी फायर के नाम से जाना जाता है। अब यहां देखने लायक बात होगी कि इस प्रकार से अगर क्रेटर्स का फॉर्मेशन हो रहा है साइबेरिया के अंदर, अर्थात वो प्रोटेक्टेड शील्ड जो हमारे हिमनदों को अपने अंदर समाये हुए है, अगर ये फील्ड अब स्प्रेड होगी, अब धीरे-धीरे डिक्लाइन होगी, तो आने वाले समय में ये एक बड़ा मैसिव डिजास्टर लेकर आएगा। हो सकता है कि आप मेरी बात से इत्तेफाक ना रखते हो, हो सकता है कि आपको यह लगे कि ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज के कारण तापमान के बढ़ने से कुछ सिटीज का डूब जाना हमारे जैसे देशों के लिए कोई बड़ी समस्या ना हो। ज़ॉम्बी फायर है तो ये फायर लगेगी भी साइबेरिया में, लेकिन डियर अगर यहां विनाश स्टार्ट होगा, कैटास्ट्रोफिक जो रिएक्शंस हैं ये स्टार्ट होंगी, तो ये reactions end of the day tropical nations तक ही आएंगी। पीछे दी हुई जरा इस खबर पर भी गौर करिए, आप इस खबर की गंभीरता से समझ पाएंगे कि एग्जैक्टली हमारी अर्थ के साथ जो डेवलपमेंट इनिशिएटिव्स करे जा रहे हैं ये वास्तविकता में कैटास्ट्रोफिक रिजल्ट अर्थात प्रलयकारी परिणाम लेकर आते हैं।
पीछे दी हुई खबर में जरा ध्यान दें तो आप पाएंगे कि मेल्टिंग ऑफ अलास्कास परमाफ्रॉस्ट ये डेंजरस मर्क्यूरी रिलीज कर रहा है सागरों के अंदर। अर्थात धीरे-धीरे करके जो हमारे ओशंस हैं वो मर्क्यूरी से रिच होते जाएंगे। एंड आई डोंट थिंक कि मुझे बताने की आवश्यकता है आपको कि एग्जैक्टली मर्क्यूरी के रिलीज होने से हमारे ओशंस और हमारी फूड चेन में क्या इंपैक्ट आने वाला है। इतना ही नहीं, कहानी यहां तक लिमिटेड नहीं है। अब इसे कुछ समय पहले की एक और न्यूज पर गौर करिएगा। आप पाएंगे इस न्यूज में यह दावा करा गया कि 1700 से ज्यादा प्राचीन यानी कि एंशिएंट वायरसेस ये उपस्थित है हिमालयाज के हिमनद में, ग्लेशियर्स में, और जब ये ग्लेशियर्स मेल्ट होंगे ये पुराने वायरसेस फिर से जीवित होंगे अर्थ पर। ये जो परमाफ्रॉस्ट आप देख रहे हैं जिसका पिघलना क्रेटर के रूप में उपस्थित है, डियर, इस क्रेटर के या इन एरियाज के मेल्ट होने से वो दबे हुए वायरसेस जिन्होंने कभी पृथ्वी पर मास एक्सटिंक्शन को ट्रिगर करा था, अर्थात वृहद स्तर पर जीवों के विनाश का जो वायरस कारण बने थे, डियर, वो वायरस आज भी अर्थ में हमारे हिमनदों के अंदर जीवित हैं। और ये जो जीवित वायरसेस हैं ये रियलिटी में अर्थ पे मैसिव डिजास्टर ला सकते हैं। They are still present and हमारा हिमनदों को पिघलाना ये अंततः इन वायरसेस को दोबारा एंट्री देगा, चाहे वो टॉक्सिक एलिमेंट्स हो, चाहे वो केवल और केवल फॉरेस्ट फायर हो, या फिर एरियाज का डूब जाना, ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज। बार बार मुझे ये कथन याद आ रहा है, यूनाइटेड नेशन के चीफ के द्वारा कहा गया था that earth is near to face new natural disasters. पृथ्वी अपने उस क्रम में पहुंच चुकी है जहां नई प्राकृतिक आपदाओं का जन्म होगा, ऐसी प्राकृतिक आपदाएं जिनके लिए ह्यूमंस आर नॉट रेडी, मानव अभी तैयार नहीं है। आई थिंक आपके लिए इंफॉर्मेशन ना केवल जानकारी के तौर पर इवन एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट रही होगी। अब आइए जरा चर्चा करते हैं StudyIQ के उन प्रीमियम कोर्सेस में जिनमें अगर आप एनरोल करते हैं तो first of all they are technically free for serious IAS aspirants. Seriously अगर आप आईएएस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो डियर आपका प्री जरूर क्वालिफाई होगा, क्योंकि इन बैचेस में स्पेशली प्रोग्राम ऐड करा गया है which is called as SIP का प्रोग्राम। और एसआईपी के प्रोग्राम के तहत ना केवल आपके UPSC के सिलेबस को एक बार पूरा नॉर्मल क्लासेस में कवर कराया जाएगा, बल्कि एसआईपी के प्रोग्राम से प्रीलिम्स में आने वाले जो माइन्यूट टॉपिक्स हैं they will be covered very finely. काफी बारीकी से आप इन चीजों को कवर कर पाएंगे। साथ ही इन बैचेस में एनरोल करने पर जैसे ही आपका प्री क्वालिफाई होता है, फर्स्ट ऑफ ऑल जो फी आपको यहां दिखाई दे रही है दैट इज 24,999, ये फी आपको रिटर्न कर दी जाएगी और आपको मेंस रेसिडेंशियल प्रोग्राम का हिस्सा बनाया जाएगा, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। आपका फूड, आपका स्टे, आपका laundry, each and everything will be provided by StudyIQ और not even taking single penny.
साथ ही इन बैचेस का एक स्पेशल फीचर है which is actually 37 weekly test, 37 आपके साप्ताहिक टेस्ट होंगे। इन टेस्ट में जो भी स्टूडेंट फर्स्ट रैंक लाएगा डियर, उन्हें 11,000 का कैश प्राइज दिया जाएगा। ये सारी सुविधाएं only and only in Pratigya plus batches. But याद रखिए, आपको इन बैचेस में एनरोल करना है बाय यूजिंग AKLIVE कोड। इस कोड का यूज करते हुए अगर आप इन बैचेस का पार्ट बनते हैं तो डियर आपको मिनिमम कॉस्ट देखने को मिलेगा StudyIQ के हर एक प्रीमियम कोर्सेज पर। इसके अलावा अगर आप मेरे साथ ज्योग्राफी एज अ ऑप्शनल सब्जेक्ट पढ़ना चाहते हैं, अर्थात वो ऑप्शनल जो UPSC के प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन को हाईली डोमिनेट करता है, वो ऑप्शनल जो नियर अबाउट 30 से 35 क्वेश्चंस को डायरेक्टली कवर करता है इन योर इवन प्रीलिम्स, आपके लिए दे वर लाइक अ पीनट, आपके लिए बेहद आसान होंगे क्योंकि आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट होने वाला है ज्योग्राफी। भूगोल वैकल्पिक हिंदी माध्यम के साथ अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो डेफिनेटली 16 तारीख से इन बैचेस में क्लासेस स्टार्ट हो रही हैं, फ्रेश बैचेस हैं और technically these batches are for even prelims, आपके प्री को भी क्वालिफाई करने में ये बैचेस आपकी हेल्प करेंगे। बट ऑब्वियस है optional subject paper number 1 and 2 will be covered in these batches. याद रखिए, आपको केवल इतना ध्यान रखना है कि आप AKLIVE कोड का यूज करते हुए इन बैचेस का 14,999 की बेयर मिनिमम कॉस्ट पे पार्ट बन सकते हैं। सो, इस उम्मीद के साथ कि डियर आने वाले समय में मैं आप सभी सीरियस आईएएस एस्पिरेंट्स को इन बैचेस में देखने वाला हूं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a very nice day, thank you.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.